प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। आज बात करेंगे प्यारे बेटे dhirendra shastri की। माफ़ करना बागेश्वर धाम के संरक्षक, अगर आपको मेरा यह संबोधन बुरा लग रहा हो, मगर मैं अपने से काफ़ी कम उम्र के लड़के को बाबा कह भी कैसे सकता हूँ। लेकिन ये यकीन करना कि अगर आपको बेटा कह रहा हूँ तो उतने ही प्यार से जितना अपने बच्चों के लिए मैं ऐसा संबोधन करता हूँ। मेरे शब्दकोश में ऐसे शब्द नहीं हैं जो आपको चोट पहुँचाए, मगर हो सकता है मेरी कही बात आपको या आपके भक्तों, माफ़ करना अंधभक्तों को बुरी लगे, इसलिए आगे कुछ कहने से पहले क्षमा याचना कर लेता हूँ। मैं विचार व्यक्त करने के आपके अधिकार का सम्मान करता हूँ, लेकिन मेरा एक निवेदन भी है कि आपके विचारों से असहमति का अपना अधिकार भी मुझे सुरक्षित रखने दें। आप संत होते तो मैं आपको उम्र में छोटा होते हुए भी बाबा कह सकता था, नतमस्तक हो सकता था, मगर ऐसा है नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो अपने मन की बात लोगों से फीडबैक लेकर करते हैं, मगर आप जो मन की बात बता रहे हैं उसका राज तो आपसे बेहतर शायद ही कोई जानता हो। वैसे आपके हाथ की सफाई का राज खोलने में मुझे अधिक समय नहीं लगेगा, मगर आप ऐसा अवसर मुझे देंगे नहीं। आजकल आपको चैनल में बुलाने या आपका साक्षात्कार करने वाले अपने उन पत्रकार मित्रों से भी मैं ये नहीं कहूँगा कि और कितना गिरोगे दोस्तों, अब टीआरपी के चक्कर में dhirendra shastri की भी स्तुति कर रहे हो। ऐसा इसलिए क्योंकि उनमें से अधिकांश को ये पता ही नहीं है कि धीरेन्द्र थोड़ी सी जादू कला यानी हाथ की सफाई जानता है। उन्हें ये समझना होगा कि चमत्कार तब तक ही चमत्कार है जब तक कि उसके पीछे का विज्ञान समझ में नहीं आता। dhirendra shastri जी, आपसे अधिक आपको कौन जान सकता है? आप क्यों सोलहवीं शताब्दी से निकलकर इक्कीसवीं सदी में पहुँचे अपने महान भारत देश को फिर से अंधविश्वास की ओर ले जा रहे हो? आपको तो पता ही है धीरेन्द्र, आपका मन की बात बताना, कागज़ पर लिखकर बताना, डुगडुगी बजाकर गुजारा करने वाले एक साधारण जादूगर की तरह हाथ की सफाई भर है। मेरी बात पर गुस्सा मत होना, मारना भी मत, ताड़ना भी मत, गाली भी मत निकालना। मैं अभी कुछ दिन और जीना चाहता हूँ। मुझे भ्रमित करने का भी प्रयास मत करना, क्योंकि मैं खुद बाईस तेईस की उम्र में सन्यासी जीवन गुजार चुका हूँ। मैं जानता हूँ जो भीतर उतर जाते हैं उन्हें हाथ की सफाई के चमत्कारों की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप सोचते होंगे मुझे सोशल मीडिया के माध्यम से आपको ही यह बात क्यों कहनी पड़ रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि मेरा प्यारा बेटा धीरेन्द्र ही अपनी हाथ की सफाई को चमत्कार बताने वाले कृत्य के लिए माफ़ी मांगकर अपने ही देश के हजारों लोगों को अंधविश्वास की जकड़ से बाहर लाने में थोड़ी सी मदद कर सकता है। भक्तों की भीड़ गलती से कह गया, अरे बाबा फिर भक्तों की भीड़ कह रहा हूँ, माफ़ करना, अंधभक्तों की भीड़ तो मेरी कुछ सुनेगी नहीं।
प्यारे बेटे, जो भीड़ जेल में बंद आसाराम बापू से 14 फरवरी को मातृ पितृ दिवस मनाने का ज्ञान ले रही हो, उस भीड़ से उम्मीद भी क्या की जा सकती है। मगर आपसे कर रहा हूँ, आप युवा हैं, अच्छे वक्ता हैं, लोगों का और अपना भला कर सकते हैं। जो जीवन मिला है उसे सत्य को समर्पित करना है, यह सोचकर आपसे थोड़ी उम्मीद कर रहा हूँ। धीरेन्द्र जी, कुछ दिन से आप सनातन और हिंदू राष्ट्र की बात पहले से अधिक मजबूती से करने लगे हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नारे तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इसी तर्ज पर आप हिंदू राष्ट्र बनाने का नारा आगे बढ़ाने लगे हैं। कहीं आप नागपुर की उस तर्कशील सोसाइटी से डर तो नहीं गए हैं? आपके आक्रामक और बदले हुए तेवरों और भाषा के गिरते स्तर को देखकर तो यही लग रहा है कि आप अपनी कमियां छुपाने के लिए सनातन और हिंदू हितों की बात कुछ ज़्यादा ही जोर से करने लगे हैं। आप कुछ ज़्यादा जोर देकर यह भी कहने लगे हैं कि उनको कोई कुछ नहीं कहता, उन पर कोई सवाल नहीं उठाता, उनके अंधविश्वास पर कोई बात नहीं होती। धीरेन्द्र जी, आपकी बात कुछ हद तक सही हो सकती है, मगर यहाँ बात पर्चे पर भक्त के मन की बात लिखने की हो रही है। दुनिया में कोई मनुष्य इस तरह नहीं कर सकता। तुक्का और अनुमान की बात अलग है। अगर आपको मेरी बात गलत लगे तो किसी दिन मेरे मन की बात बता देना, मेरी जेब में झांक कर बता देना। वैसे मुझे इसका जिक्र करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जब पता ही है कि यह सब बातें अंधविश्वास के अलावा कुछ नहीं है तो फिर कुछ नहीं है। इस पर बहस करना या आपको स्टूडियो में बुलाकर तर्क करना, यह माना जाएगा कि हम जाने अनजाने धीरेन्द्र को ही महानायक बना रहे हैं। धीरेन्द्र जी, आपका कद अनजाने में मीडिया ने ही बढ़ाया है। सोशल मीडिया ने भी आपकी जादूगरी को खूब बढ़ावा दिया है। चैनलों की टीआरपी की होड़ ने तो इसे ऑक्सीजन दे दी है। यूट्यूब चैनलों के लिए आपका नाम वरदान बन जाता है, मगर वैज्ञानिक चित्त से देखें तो कितना हास्यास्पद था आपका यह कहना कि जिनके चाचा का नाम भृगुनाथ तिवारी है वह सवाल पूछने आ जाए। अब अंधभक्तों को छोड़कर पूरी दुनिया जान चुकी है कि ऐसा किस तरह किया गया था। आपको यह भी बताना चाहूँगा कि जिन्हें आप उनको कह रहे हो, आने वाले दिनों में मैं उनको भी उनकी कमियों से अवगत करवाऊंगा। मगर एक बात बता दूं, जब आप ये कहते हैं कि कोई उनको नहीं कहता और हमारे सनातन पर उंगली उठती है, तो मैं आपको यह भी बता दूं कि यही सनातन की खुशबू भी है। तमाम आलोचनाओं के बावजूद अगर हिंदू धर्म, सनातन धर्म फल फूल रहा है तो ये उसकी सहिष्णुता और आलोचनाओं को सहन करने के गुण के कारण है। आपकी कट्टरवाणी हिंदू धर्म का, सनातन धर्म का भला करने वाली नहीं है। सनातन की बात करते हो तो सनातन से कुछ सीख लो। आप भी वैसी ही भाषा बोलोगे तो उनमें और आप में क्या अंतर रह जाएगा जिन्हें बार बार आप उनमें कह रहे हो। धीरेन्द्र जी, अब आपके साथ साथ मैं लोगों से भी अपील कर रहा हूँ, उनसे भी ये निवेदन कर रहा हूँ कि गुस्सा मत होना, गालियाँ मत निकालना, बस मेरी गलती बता देना। मेरी बातें कड़वी दवाई की तरह है, इसके पीछे उद्देश्य बीमारी को ठीक करने का है। आप एक साधारण जादूगर को चमत्कारी बाबा बना रहे हैं। जरा कभी अपने इस बाबा से ये पूछ लें कि ज़मीन में पेट्रोल कहाँ पर निकलेगा। हो सकता है खनन विभाग वाले के लिए तो बाबा वरदान ही बन जाए, लेकिन बाबा ऐसी बातें नहीं बताएंगे, क्योंकि इस तरह की हवाई बातें विज्ञान में संभव नहीं हैं। विज्ञान अंधविश्वास पर चोट करता है। आपका दोस्त महेश कुमार वैद्य।